अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज मैं बनाने वाली हूँ ढाबा स्टाइल आलू मटर कीमे की ऐसी रेसिपी जो आपने कभी नहीं देखी होगी और आप इस तरीके से बनाएंगे तो बस खाते रह जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने एक कुकर लिया है और उसमें मैंने कुकिंग ऑयल डाला है, जो कि मैंने 100 ग्राम के करीब ऑयल डाला है। तो ऑयल जैसे ही हमारा गर्म होता है तो हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले, जो कि हैं एक चम्मच ज़ीरा और एक मैंने जावित्री का फूल डाला है, एक बड़ी इलायची, एक स्टार फूल डाला है और इसके साथ ही मैं इसमें डालूँगी आठ से नौ लौंगें और दस बारह काली मिर्चें। तो ये गरम मसाले हमारे अच्छे से क्रैकल होते हैं तो मैं इसको अच्छी तरह से चला लूँगी। तो ये देखिए गरम मसाले हमारे क्रैकल होने लगे हैं और बहुत अच्छी सी इसमें से खुशबू आने लगी है। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी दो पत्ते तेज़पात के और इसको भी मैं अच्छे से चला लूँगी। तो ये देखिए हमारा गरम मसाला जो है अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी कीमा, जो कि मैंने 500 ग्राम लिया है और विथ फैट लिया है और इसको मैं ऑयल के साथ अच्छी तरह से चला लूँगी जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए। तो कीमे को हमें ऑयल के साथ बहुत अच्छी तरह से चला लेना है और ये देखिए धीरे धीरे इसका कलर चेंज होता जा रहा है और जो इसने पानी रिलीज़ किया है वो भी सूखता जा रहा है। तो इसे हमें अच्छी तरह से ऑयल के साथ चला लेना है। तो ये देखिए पानी बिल्कुल सूख चुका है और इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो ये देखिए ऑयल हमारा सेपरेट हो चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे प्याज, जो कि मैंने दो मीडियम साइज़ की ली हैं और इसे मैंने बारीक काट लिया है। तो प्याज को भी हम कीमे के साथ बहुत अच्छी तरह से चला लेंगे। प्याज का कलर हमें डार्क नहीं करना है, बस थोड़ा सा कलर चेंज होते ही हम इसमें दूसरे मसाले डालेंगे। तो ये प्याज को भी मैंने अच्छी तरह से कीमे के साथ चलाते चला लिया है। अब मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट और अदरक लहसुन के पेस्ट को भी हमें कीमे के साथ चला लेना है ताकि अदरक लहसुन की जो एक स्मेल है वो भी ख़त्म हो जाए। और अब हम इसे कवर करके रख देंगे पाँच मिनट के लिए। तो ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं। हम अपने ड्राई मसाले दिखाते हैं। ये मैंने दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कुटी मिर्चें और एक चम्मच मैंने लिया है भुना ज़ीरा, एक चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी और एक चम्मच मैंने पिसी हुई लाल मिर्च ली है।
तो देखिए मैंने अब ढक्कन हटा के देखा है तो प्याज हमारे अच्छे से कलर चेंज कर चुकी हैं और अदरक लहसुन भी अच्छे से भुन चुका है। तो ये सारे मसाले मैं इसमें डाल दूँगी और अच्छी तरह से कीमे को चला लूँगी। तो मसालों के साथ मुझे कीमे को अच्छी तरह से चलाते जाना है। तो ये देखिए कितना अच्छा सा कलर हमारा आ चुका है और अब हम कीमे को अच्छी तरह से चला लेंगे। मसालों को भी हमें अच्छी तरह से भूनना है। तो ये देखिए लगातार मैंने मसाले को अच्छी तरह से चला चला कर अच्छे से भून लिया है और थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर मैं इसको चला लूँगी। अब मैं इसमें डालूँगी टमाटर, जो कि मैंने दो लिए हैं मीडियम साइज़ के। इसे मैंने मोटा मोटा ही काटा है। तो टमाटरों के साथ कीमे को अच्छी तरह से चला लेना है। अब ये टमाटरों को गलने के लिए हमें रखना है। तो अब हम इसे कवर करके अच्छे से पाँच मिनट के लिए फिर रख देंगे ताकि टमाटर जो हैं हमारे अच्छी तरह से गल जाएं। तो ये देखिए टमाटरों को अच्छी तरह चला दिया है मैंने। अब इसे हम कवर करके रख देंगे। तो पाँच मिनट हो चुके हैं। तो ये देखिए टमाटर हमारे अच्छे से गल चुके हैं। अब हमें अच्छी तरह से इसे मैश कर लेना है। तो टमाटर देखिए बहुत अच्छी तरह से मैश हो गए हैं और कीमे को मैंने अच्छी तरह से चला लिया है। अब मैं इसमें दही डालूँगी, जो कि मैंने चार से पाँच टेबल स्पून डाला है। तो दही के साथ हमें मसाले को अच्छी तरह से भूनना है। तो ये देखिए स्टेप बाय स्टेप हमें एक एक चीज़ डालना है। तो इस तरीके से हम बनाएंगे तभी ये बहुत जायके का कीमा हमारा बन के तैयार होगा। तो ये देखिए दही भी हमारा अच्छे से भुनता जा रहा है। सारे मसाले को हमें लगातार चलाते हुए भूनना है। देखिए ऑयल हमारा सेपरेट होने लगा है। तो अब हम इसमें डालेंगे मटर, जो कि मैंने एक कटोरी भर के लिए हैं, जो कि तकरीबन होंगे सौ ग्राम। तो मटर को हम कीमे के साथ अच्छी तरह चला लेंगे और इसके साथ हम इसमें डालेंगे आलू, जो कि मैंने दो मीडियम साइज़ के लिए हैं और इन्हें मैंने चार टुकड़ों में काट कर डाल दिया है। अब इन सभी चीज़ों के साथ हमें कीमे को बहुत अच्छी तरह से भूनना है। इसके साथ मैंने इसमें डाल दी हैं तीन हरी मिर्चें मोटी मोटी काट के। तो ये देखिए मटर और आलू के साथ हमें कीमे को अच्छी तरह से चला लेना है। इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है ताकि हमारे मटर और आलू अच्छे से गल जाएं। और कीमे को अच्छी तरह से चला के अब मैं इसमें एक सीटी लगा दूंगी। तो ये देखिए मैंने कुकर को बंद कर दिया है और जैसे ही एक सीटी आती है तो मैं इसे खोल के देखूंगी। तो ये देखिए हमारे मटर और आलू बहुत अच्छी तरह से गल चुके हैं।
तो मैं इसको अच्छी तरह से चला लूँगी। तो ये देखिए हमारे आलू मटर और कीमे की कितनी जल्दी ये रेसिपी बनके तैयार हो गई है और कितनी आसानी से बन जाती है और खाने में बहुत जायके की लगती है। तो ये देखिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको अब मैं पाँच मिनट के लिए कवर करके रखूँगी। तो ये देखिए कितनी जल्दी हमारी रेसिपी बनके तैयार हो गई। अब मैं इसे कवर हटा के देखूँगी तो ये देखिए ऑयल हमारा सेपरेट हो चुका है और कीमा हमारा बहुत अच्छी तरह से भुन चुका है। तो ये देखिए मैंने इसको चला लिया है चारों तरफ से और बहुत अच्छी सी इसमें खुशबू आ रही है भुनने की। तो जब तक हम मसाले को अच्छी तरह से नहीं भुनेंगे तो हमारी ये ग्रेवी अच्छे से बन के तैयार नहीं होगी। तो अब मैं इसे हरे धनिया से गार्निश करूँगी। तो ये देखिए हमारा कीमा बन के तैयार है। तो आप लोग भी इस तरीके से बनाइएगा और अपने गेस्ट को खिलाइएगा और फिर कमेंट्स करके मुझे ये ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए अब इसे हम जल्दी से डिश आउट करते हैं। तो ये देखिए हमने इसे डिश में निकाल लिया है। बहुत अच्छी सी इसमें खुशबू आ रही है और माशाल्लाह से बहुत लाजवाब बना है कीमा। तो ये देखिए मैंने इसे डिश में निकाल लिया है। तो आप लोग भी इस तरह से बनाइए और फिर कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। चलिए तो फिर चलती हूँ और मिलती हूँ न्यू रेसिपी के साथ।